नमस्कार, Capital TV की Special Story देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ रोहिक कुमार हर एक धर्म और संप्रदाय में कोई ना कोई खामी जरूर होती है जिसे लेकर समय समय पर सवाल भी उठते हैं चाहे वो दूसरे संप्रदाय का कोई व्यक्ति उठाए या फिर उसी धर्म से जुड़े लोग इसलाम की बात करें तो इस पर कटरपंथ का इलजाम लगता है तो वहें हिंदूओं में जातिगत भेदभाव देखने को मिलता है आज एक बार फिर जातिवाद को लेकर चर्चाएं तेज हैं और दंगे जैसी स्थिती बनी हुई है दरसल यूपी के बरेली से जातिगत भेदभाव को लेकर जो खबर सामने आई है उसने पूरे छेतर में सवर्नों और दलितों के बीच टेंशन का महौल पैदा कर दिया है क्या है यूपी के बरेली से जुड़ी ये पूरी खबर जिसने सनातन धर्म की जातिय व्यवस्था पर एक बार फिर सवाल ये निशान खड़े किये हैं बात करेंगे आज की स्पेशल स्टोरी में यूवक को पानी पीना पड़ा महंगा दबंगों ने दलित की करदी पिटाई लड़के की मा ने किया विरोध मंचलों ने फाय डाले महिला के कपड़े उत्तर परदेश के बरेली से मानवता को शर्मना करने वाली खबर सामने आई है आरोप है कि दबंगों ने अनुसूची जाती के यूवक को नल से पानी नहीं पीने दिया जब यूवक की मा ने इस बात का विरोध जताया तो उनके साथ जम कर मारपीट की गई इतना ही नहीं उनके कपड़े फार दिये गए आरोप है कि दबंगों ने महिला को निर्वस्तर कर गाउं में खुमाने की धमकी भी दी पीडित महिला ने पूरे मामले की शिकायत SSP से की उसके बाद SSP ने मुकदमा धर्च करने के आदेश दिये पुलीस ने आरोपितों के खिलाब गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्च कर महिला को मेडिकल परिक्षन के लिए भेज दिया पुलीस ने पूरे मामले की जाँच परताल शुरू कर दी है फिलाल आरोपी घर छोड़ कर फरार है दरसल पूरा मामला बरेली के थाना कैंट छेतर के गाओं चौबारी का है आरोप है कि गाओं के अनसूची जाती के यूबक को दबंगों ने अपने नल पर पानी पीने से मना कर दिया और उस पर रोक लगा दी जब बेटे के बचाओं में मा पहुंची तो दोनों को जाती सूचक गालिया दी गई और महिला के कपड़े फारने और जम कर मारपीट करने का आरोप लगाया है दबंगों ने धमकी दिया कि महिला को निर्वस्तर कर गाओं में घुमाएंगे डरी सहमी महिला ने हिम्मत करके पूरे मामले की शिकायद बरेली के SSP से की गटना की सूचना मिलने पर SSP ने पूरे मामले में केस दर्श करने के आदेश दिये हैं आदेश के बाद कैंट थाने में दो लोगों पर SCST Act के तहर रिपोर्ट दर्श कराए गई है और महिला को मेडिकल टेस्ट के लिए भेज दिया गया है फिलाल दोनों आरोपी घर छोड़कर फरार हैं पुलिस गरफतार करने के लिए जगा जगा पर दबिश दे रही है महिला का आरोप है कि उसका बेटा गाओं के ठाकूर राजेश के खेत में पानी पीने गया था वहाँ नल पर पानी पीने के दोरान शिशुपाल आया और उसने पानी पीने से रोक दिया शिशुपाल ने जाती सुचक किपणी करते हुए कहा कि तूने पानी को अच्छूत कर दिया बेटे ने घर जाकर मा को इस बारे में बताया सियो प्रथम पंकर श्रिवास्तव ने बताया कि आरोपे के आधार पर रिपोर्ट दर्च कर ली गई है और सबूतों के आधार पर आगे की कारवाई की जाएगी बताने के यूपी एक बड़ा प्रदेश है जहां करोडों की संख्या में लोग निवास करते हैं ऐसे में जातिगत मतभेद की खबरे सामने आती रहती है ऐसी एक खबर यूपी के महोबा से सामने आई थी जहां अंडे की दुकान पर रखे घड़े का पानी पीने के कारण अनुसूची जाती के व्यक्ती को दो दबंगों ने मार पीट कर लहू लुहान कर डाला था चुवा चूत के चलते मटके से पानी पीने पर दबंग भड़के और एकदम से पीडित पर हमलाबर हो गए पीडित की शिकायत के आधार पर पुलीस ने जांच शुरू कर घायल को इलाज के लिए जीला अस्पताल भेजा जहां उसका मेडिकल परिक्षन भी किया गया पुलीस इस मामले को दो पक्षों में शराब पीने पर हुआ विवाद बता रही है लेकिन पूरा मामला क्या है ये जांच के बाद ही पता चल पाएगा आज एक इसवी सदी में जहां इंसान चान पर घर बना रहा है तो वहीं दूसरी तरफ आज भी सामानतवादी सोच और छुवा छूट के मामले से हैरत होना लाजमी है महोबा जनपत के श्रिनगर थाना छेतर अंतरगत लुहेडी गाउं में चुवा छूट के चलते एक अनुसूची जाती के यूबक के साथ गाउं के ही दो दबंगों ने बेरहनी से मार पीट कर लहुलुहान कर डाला बतादे कि मध्य प्रदेश के जनपत छतरपूर अंतरगत आने वाली ग्राम तिंदनी निवासी अनुसूची जाती का कमल जनपत के लुहेडी गाउं में अपने जीजा किशोरी के यहां विवा कारकरम में शामिल होने के लिए आया था जहां शाम के समय गाओं में ही लगे अंडे के ठेले पर अंडे खा रहा था और पास में ही गाओं में रहने वाला हिमंत राजपूत अपने एक अन्य साथी के साथ ठेले पर खड़ा था जैसे पीडित ने फेले में रखे मटके से पानी पीना शुरू किया तो दबंग ने अनसूची जाती होने पर मटके से पानी पीने पर रोक लगा दी जब उसने इसका विरोध किया तो उसके साथ मार पीट की गई उसे इसकदर मारा पीटा गया कि पीडित लहुलवान हो गया, पीडित बताता है कि उसे सिर्फ इसलिए मारा पीटा गया कि वह छोटी जाती का व्यक्ती है। वालमी की समाज के होने के चलते उसके साथ मार पीट हुई, उसे जातिश उचक शब्दों से अपमानित कर इस कदर लाठी डंडों से पीटा कि उसके शरीर पर जगा जगा यखमों के निशान हो गए। यही नहीं आरोपियों ने उसे अचेत अवस्था में नदी के पास फेक कर फरार हो गए। पीडित बताता है कि उसकी तलाश करते हुए उसके जीजा और बहन उसके पास पहुँचे और फिर ठाने लेकर आए जहाँ पुलीस ने मेडिकल परिक्षन के लिए उसे जीला अस्प मारपीट हुई है और इस मामले को गाउं के कुछ लोग मिलकर तूल देने की कोशिश कर रहे हैं। फिर भी तहरीर के आधार पर जाच की जाएगी और जो भी तत्य सामने आएंगे उसके आधार पर आगे की कारवाई की जाएगी। लगबग 70 साल पहले भारतिय सम्विधा में चुआ चूट को कानूनी तोर पर खत्म कर दिया गया था पर समाजिक तोर पर वह कभी खत्म नहीं हुआ। 20 मार्च 1927 को बी आर अमबेटकर दौरा शुरू किया गया महाल सत्यागरा या चाबदार कथा सत्यागरा भी इसलिए शुरू किया गया था ताकि सारवजनिक टैंक से जिने समाज में अच्छूत माना जाता है वह भी पानी पी सके आज इतने सालों बाद भी पानी और जाती दली तों वह आखरी पाइदान पर रह रहे हैं लोगों के लिए सिर्फ हिंसा और शोशन का ही रूप है दली कुए से पानी नहीं पीएगा दली सारवजनी कु काली रखा है और सरकार कहती है उसने समाज को बदलने का जिम्मा लिया है पर दोनों को ही जिम्मेदारिया बड़ी मिर्दई और अंदेखी नजर आती है इसी साल फरवरी के महीने में शोशल मीडिया पर किसी ने जातिगत हिंसा की घटना वीडियो बनाकर एक्सपर डाली वीडियो में पांच बच्चे हैं जो दलित जाती से संबंद रखते हैं उन बच्चों को जाती व्यवस्था में लिप्त व्यक्ति डंडे से मार रहा है बच्चों के पैर और हाथ पीछे से बंदे हुए हैं आसपास खड़ी भीड हमेशा की तरह हिंसा की भागेदारी बनी हुई है किसी ने उस व्यक्ति को रोका नहीं जो यह दर्शाता है कि वह भीड वह समाज जातीगत हिंसा के कितने समर्थन में हैं सभी बच्चों के सिर्फ इसलिए पिटाई की गई क्योंकि उन्होंने सार्वजनी कुए से पानी पिया सार्वजनी जो समाज में कहने के वह सब में नहीं आते भारत भर में पीने के पानी के लिए दलित हिंसा और भेदभाव का सामना करते आ रहे हैं बच्चों से जुड़ी पानी पीने वह कुए को छूने से जुड़े हिंसा के मामलों की बात की जाये तो 12 फरवरी 2023 को उत्तर पदेश के बिजनौर के सिर्वा नौ साल के दलित बच्चे को तालाब से पानी पीने के लिए एक सिक्षक में पीट डाला जुलाई 2023 में रास्थान के नेतराड गाओं के एक दलित बच्चे को स्कूल के बरतन से पानी पीने पर स्कूल के सिक्षक द्वारा शारिरिक दुर्भावार किया गया इसके अलाव राज्थान के अलवर जीले में 8 साल के एक दलित बच्चे की बेरहमी से पिटाई का मामला भी सामने आया था जहां कथित उची जाती के शक्स ने पानी की बाल्टी छूने को लिएकर बच्चे के साथ मार पीट की इतना है नहीं उसने कथी तोर पर बच्चे के पिता और घरवालों के खिलाफ जाती शूचक शब्दों का इस्तमाल किया पीडित बच्चे के घरवाले ने आरोपी के खिलाफ केस दर्च करवाया था घटना 31 मार्च की सुभा की थी शिकार के मुताबिक सुभा करीब 9 बजे चौथी क्लास का बच्चा गाउं के सरकारी स्कूल में लगे हैंट पम से पानी पीने गया था तभी पानी की बाल्टी छुने को लेकर उसकी पिटाई कर दी गई पिटा ने बताया कि उनका बेटा अब स्कूल जाने से डरता है उसे लगता है कि स्कूल जाने पर वो आदमी फिर से उसके साथ मार पीट करेगा पीडित के पिटा ने न्याय की मांग करते हुए दोशियों को सजा देनी की बात कही है अब सोस की बात ये है कि किस्वी सदी में भी ऐसे मामले देखने को मिल रहे है कभी दलित दूले को घोड़ी पर चड़ने को लेकर पीटा जाता है तो कभी मूची जातियों के मोहले से गुजरना उन्हें बहंगा पर जाता है और यही कारण है कि हिंदू समाज कई धड़ों में बटा हुआ है उनमें एकता की कमे नजर आती है जिसका फाइदा अकसर राजनेताओं द्वारा उठाया जाता है फिलाल के लिए इतना है आप देखते रहे हैं काप्टिल टीबूतर प्रदेश नमस्कार हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे विडियो के नोटिफिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुर्णने के लिए शुक्रिया